नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News पर 16 नवंबर शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। गृह मंत्री अमित शाह शुक्रवार को महाराष्ट्र के हिंगोली में चुनाव प्रचार के लिए आए थे। इस दौरान चुनाव आयोग के अधिकारियों ने हेलीकॉप्टर में रखे बैग और बाकी के सामान की जांच की। अधिकारियों ने इसकी वीडियोग्राफी भी करवाई। शाह ने अपने हेलीकॉप्टर की जांच की जानकारी एक्स पर पोस्ट की। उन्होंने लिखा कि आज महाराष्ट्र के हिंगोली विधानसभा क्षेत्र में चुनाव प्रचार के दौरान चुनाव आयोग के अधिकारियों ने मेरे हेलीकॉप्टर की जांच की। भाजपा निष्पक्ष चुनाव और स्वस्थ चुनाव प्रणाली में विश्वास करती है, साथ ही माननीय चुनाव आयोग के बनाए गए सभी नियमों का पालन करती है। देवली उनियारा सीट पर उपचुनाव की वोटिंग के लिए हुए थप्पड़ कांड के बाद सरकार के लिए राहत की खबर सामने आई है, क्योंकि निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा द्वारा एसडीएम अमित कुमार चौधरी को जड़े थप्पड़ के मारने के मामले में आरएएस एसोसिएशन ने हड़ताल की चेतावनी वापस ले ली है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आरएएस एसोसिएशन की बैठक में पेन डाउन हड़ताल खत्म करने का निर्णय हुआ है। बता दें, आरएएस एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने शुक्रवार सुबह राजस्थान के सीएम भजन लाल शर्मा से मुलाकात की और अपनी मांगे उनके सामने रखी। बताया जा रहा है कि सीएम ने उनकी मांगे पूरी करने का आश्वासन दिया, जिसके बाद हड़ताल खत्म करने का फैसला लिया गया। आरएएस एसोसिएशन के पदाधिकारियों की बैठक में ये भी फैसला हुआ है कि 30 दिन में हमारी बात नहीं मानी गई तो हम 30 दिन बाद वापस से हड़ताल करेंगे। नौकरी से हटाने की धमकी देकर मेरा जबरन वोट डलवाया गया। राजस्थान के एसडीएम के थप्पड़ कांड विवाद में एसडीएम अमित चौधरी का कहना है कि वह घटना के दिन अपनी ड्यूटी कर रहे थे। वह अपने आप को इस घटना का पीड़ित नहीं मानते। उनकी जगह अगर कोई और एसडीएम या अधिकारी होता तो उनके साथ भी यह घटना हो सकती थी। वहीं दूसरी तरफ टोंक कलेक्टर डॉक्टर सौम्या झा समरावता गांव पहुंची। वहां आशा सहयोगिनी चित्रा मीना ने कलेक्टर से कहा, मुझे सरकारी नौकरी से हटाने की धमकी देकर मेरा जबरन वोट डलवाया। इसका पता लगते ही एसडीएम के थप्पड़ पड़ गया। नरेश मीणा के फर्जी वोटिंग करने के आरोप पर अमित चौधरी ने कहा, आपराधिक घटना को अंजाम देने वाला व्यक्ति अपने बचाव में आरोप लगाता ही है। उन्होंने कहा कि आरोप कोई भी लगा सकता है, अगर आरोपों में सच्चाई है तो उसे साबित करना पड़ता है। जयपुर जिला परिषद प्रशासन ने फर्जी तरीके से जूनियर क्लर्क पद पर हुई नियुक्ति के मामले में बड़ा एक्शन लिया है। परिषद ने इस मामले में लिप्त दो कर्मचारियों को सस्पेंड किया है। नियुक्ति पाने वाली महिला क्लर्क की सेवा समाप्त कर दी है। जिला परिषद अतिरिक्त सीईओ शेर सिंह लुहाड़िया ने इस मामले में हुई जांच की रिपोर्ट के बाद सहायक प्रशासनिक अधिकारी संदीप वर्मा और नितेश टाटीवाल को पद से निलंबित कर दिया है। इसके बाद ही दोनों की उपस्थिति को जिला परिषद से हटाकर दूर स्थान मौजूद पंचायत समिति मुख्यालय पर देने के आदेश दिए हैं। वहीं इस मामले में फर्जी नियुक्ति पाने वाली अंजलि चंद्रा की चयन प्रक्रिया को निरस्त करते हुए उनकी सेवाएं समाप्त करने के आदेश जारी किए गए हैं। टोंक जिले में हुई हिंसा पर कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने पूरे मामले पर सरकार के रवैये पर सवाल उठाए हैं। पायलट ने कहा कि मतदान के दौरान हुई घटनाओं के बाद सरकार का रवैया दिखाता है कि सरकार का कोई नियंत्रण नहीं है। सरकार के पास ऐसी घटनाओं से निपटने के लिए पहले से कोई योजना नहीं थी। उन्होंने कहा कि सरकार ने जिस तरह से नागरिकों का आक्रमण किया है, जिस तरह से पुलिस ने गांव में घुसकर महिलाओं, बच्चों और बुजुर्गों के साथ बर्बरता की, उससे सरकार का चेहरा पता चलता है।
पायलट ने राजस्थान सरकार को कटघरे में खड़ा करते हुए कहा कि अगर सरकार का नियंत्रण नहीं है, कानून व्यवस्था बनाए रखने में आपकी रुचि नहीं है, तो इसका खामियाजा जनता क्यों भुगते। झारखंड के देवघर में शुक्रवार को पीएम मोदी के प्लेन में तकनीकी खराबी आ गई। वे दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर विमान में सवार हो गए थे, लेकिन वह उड़ान नहीं भर पाया। इसके बाद दिल्ली से उनके लिए स्पेशल प्लेन भेजा गया। इसके बाद शाम चार बजकर पचपन मिनट पर दिल्ली रवाना हो गए। सूत्रों के मुताबिक एसपीजी ने उन्हें एयरपोर्ट के लॉन्च तक जाने की परमिशन नहीं दी। मोदी सुबह प्लेन से देवघर आए थे। यहाँ वे बिहार के जमुई जनजातीय दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में शामिल होने गए। वापसी में उन्हें देवघर से ही दिल्ली जाना था, लेकिन प्लेन में खराबी आ गई थी। राजस्थान में एसडीएम को थप्पड़ मारने के आरोपी नरेश मीणा की गिरफ्तारी के बाद शुक्रवार 15 नवंबर को निवाई कोर्ट में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पेशी हुई। कोर्ट ने नरेश मीणा को न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया है। नरेश मीणा अगले 14 दिनों तक न्यायिक हिरासत में रहेगा। इस दौरान पुलिस उससे घटना के संबंध में पूछताछ करेगी। दरअसल यह पूरा वाकया तब हुआ जब 13 नवंबर को राजस्थान की सात विधानसभा सीटों के लिए मतदान चल रहा था। इस दौरान देवली उनियारा सीट के अंतर्गत आने वाले समरावता गांव के ग्रामीणों ने कुछ मांगों को लेकर मतदान का बहिष्कार कर दिया। इसकी जानकारी मिलने पर इस सीट से चुनाव लड़ रहे निर्दलीय प्रत्याशी नरेश मीणा मौके पर पहुंचे। उन्होंने अधिकारियों से बात करने की कोशिश की। इस दौरान उन्होंने अपना आपा खोते हुए नरेश मीणा ने मौके पर तैनात एसडीएम को थप्पड़ मार दिया। कुछ ही देर में इस पूरी घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। पुलिस पर नरेश मीणा को गिरफ्तार करने का दबाव बढ़ गया। मतदान खत्म होने के बाद देर शाम पुलिस नरेश मीणा को गिरफ्तार करने समरावता गांव पहुंची। यदि आप पढ़ाई के लिए कमरा लेकर अपने घर से दूर पढ़ाई करते हैं तो आपको खर्चे की चिंता नहीं करनी है। सरकार अब किराए पर कमरा लेकर पढ़ाई करने वाले को हर माह दो हजार रुपए खर्चा देगी। अध्ययन के लिए जो छात्र अपने घर से दूर दूसरे शहरों में किराए के कमरे में रहते हैं, उनको राज्य सरकार की ओर से हर साल बीस हजार रुपए पुनर्भरण राशि के रूप में दिए जाएंगे। शैक्षणिक सत्र 2024-25 के लिए ऐसे विद्यार्थियों के आवेदन लिए जा रहे हैं। चयन के आधार पर विद्यार्थियों को 10 माह के लिए इस योजना का लाभ मिल सकेगा। अंबेडकर डीबीटी वाउचर योजना के तहत SC, ST, OBC, MBC, EWS और माइनॉरिटी वर्ग के ऐसे छात्र जो जिला मुख्यालयों पर संचालित सभी राजकीय महाविद्यालय में स्नातक व स्नातकोत्तर में अध्ययनरत हैं, हम घर से दूर रहकर अन्य स्थान पर किराए पर रहते हैं, उनके लिए सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग की ओर से अंबेडकर डीबीटी वाउचर योजना चलाई जा रही है। कोचिंग सिटी कोटा के ब्रांड एम्बेसडर कोई बड़ी सेलिब्रिटी नहीं, बच्चे बल्कि खुद ही हैं। इसी पंच लाइन के साथ पूरा कोटा एकजुट होकर शहर का परसेप्शन सुधारने में लगा है। मौजूदा कोचिंग सत्र में 30 से 35 फीसदी बच्चे कम आए तो कोटा की इकोनॉमी को धक्का लगा। इस इंडस्ट्री से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े डेढ़ लाख लोग बुरी तरह से प्रभावित हुए। अब कोचिंग से लेकर हॉस्टल ही नहीं बल्कि प्रशासन और पुलिस तक सभी लोग बच्चों को कोटा बुलाने के लिए साझा नवाचार कर रहे हैं। वर्तमान में यहाँ पढ़ रहे स्टूडेंट्स अच्छा संदेश लेकर जाएं, इसके लिए हर स्तर पर उनकी मान मनुहार की बेहतर सुविधाएं दी जा रही है। ग्राउंड से लेकर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर नेगेटिविटी को दूर कर सकारात्मक माहौल बनाया जा रहा है।
राजस्थान में नवंबर माह में कुछ स्थानों पर एक बार फिर सूखा दिवस आने वाला है। इस दिन शराब की बिक्री नहीं होगी। आपको बता दें कि राजस्थान में 13 नवंबर को सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुए। इस दौरान इन सात विधानसभा क्षेत्रों में शराब की बिक्री पर रोक लगा दी है। अब आगामी 23 नवंबर को चुनाव परिणाम आएगा। इस कारण राजस्थान में सात विधानसभा क्षेत्रों झुंझुनू, रामगढ़, दौसा, देवली, उनियारा, खीमसर, सलूम्बर और चौरासी क्षेत्रों के तीन किलोमीटर की परिधि में सूखा दिवस रहेगा। इसके अलावा साथ ही मतगणना दिवस तेईस नवंबर को जिला मुख्यालय झुंझुनू, अलवर, दौसा, टोंक, नागौर, उदयपुर और जिला डूंगरपुर की नगर पालिका या नगर परिषद क्षेत्र में भी सूखा दिवस घोषित किया गया है। पुष्कर मेला मैदान में गुरुवार रात बॉलीवुड सिंगर कैलाश खेर के कॉन्सर्ट में हंगामा भी देखने को मिला। बड़ी संख्या में देश विदेश से सैलानी पहुँचने से भीड़ के कारण धक्का मुक्की हो गई। इतना ही नहीं, लोगों को कंट्रोल करने के लिए पुलिस कर्मियों को हल्का बल प्रयोग भी करना पड़ा। वहीं कॉन्सर्ट के दौरान दर्शकों में बैठे युवक को महिला पुलिसकर्मी ने थप्पड़ मार दिया। भीड़ की धक्का मुक्की के बीच अजमेर रेंज कार्यालय में तैनात अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विजय सांखला के गनमैन की पिस्टल चोरी हो गई। भीड़ में बदमाश गनमैन की पिस्टल निकालकर रफू चक्कर हो गया। मामले में पुष्कर थाने में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करवाई गई है। गुरुवार रात पुष्कर मेला मैदान में आयोजित कैलाश खेर की म्यूजिकल नाइट में अपार भीड़ उमड़ी। भीड़ का आलम यह था कि मेला मैदान के प्रवेश द्वार पर बड़ी संख्या में महिला पुरुष प्रवेश के लिए जद्दोजहद करते नजर आए। दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण का स्तर रिकॉर्ड स्तर पर पहुँच चुका है। हालात ऐसे हैं, प्रदूषण की वजह से लोगों को सांस लेने में भी दिक्कत होने लगी है। प्रदूषण का स्तर कितना बढ़ गया है, इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि दिल्ली के कई इलाकों में हवा की गुणवत्ता 400 के पार पहुँच चुकी है। हवा की लगातार खराब होती गुणवत्ता को देखते हुए वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग ने 15 नवंबर यानी शुक्रवार से ही दिल्ली एनसीआर में ग्रेडेड रिस्पांस एक्शन प्लान के तीसरे चरण को लागू करने का फैसला किया है। दिल्ली सरकार ने स्कूलों को प्रदूषण के बढ़ते स्तर को देखते हुए पांचवी कक्षा तक के बच्चों को ऑनलाइन क्लास देने को कहा है। उत्तर भारत इन दिनों धुंध की मोटी चादर में लिपटा हुआ है, जिसकी वजह से थोड़ी दूर तक देखना भी मुश्किल हो रहा है। वहीं तापमान में भी गिरावट देखी जा रही है। प्रदूषण से इतना बुरा हाल है कि एक्यूआई लगातार गंभीर श्रेणी में है। इंडो गंगटिक प्लेन्स में हवा की गुणवत्ता चिंता का विषय बनी हुई है। सैटेलाइट इमेजेस से दिल्ली और इसके आसपास के इलाकों समेत उत्तर पश्चिम भारत में धुंध खतरनाक स्तर पर दिखाई दे रही है। NASA Goddard Space Flight Center के एरोसोल रिमोट सेंसिंग वैज्ञानिक हिरेन जेठवा ने बताया कि सैटेलाइट इमेजेस में देखा जा सकता है कि पराली जलने से निकलने वाला धुआँ बादलों में मिल जाता है और उनके ऊपर रहता है। इसी स्थिति की वजह से थर्मल इन्वर्जन बढ़ता है और ऊपर की परत गर्म हो जाती है। उन्होंने कहा कि इंडो गैंगटिक प्लेन पर नवंबर में कोहरा बढ़ने लगा, जो आमतौर पर दिसंबर में होता था। उन्होंने बताया कि इसमें पार्टिकुलर मैटर ज्यादा होता है। इंडियन कोस्ट गार्ड और गुजरात एटीएस ने शुक्रवार को गुजरात के पोरबंदर तट से 500 किलो ड्रग्स जब्त की है। इसकी कीमत 700 करोड़ रुपए से ज्यादा होने का अनुमान है। टीम ने गुरुवार शुक्रवार को दरमियानी रात को इस ऑपरेशन को अंजाम दिया। फिलहाल बोट को पोरबंदर लाया जा रहा है। इसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरी जानकारी दी जाएगी।
जैसलमेर में औरन भूमि को निजी कंपनी से बचाने के लिए शिव से निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने एक बार फिर से मोर्चा खोला है। पार्टी गुरुवार को ग्रामीणों के साथ एक बार फिर से जैसलमेर के भैया गांव पहुंचे। उन्होंने प्रशासन को चेतावनी दी कि जब तक लिखित में आश्वासन नहीं मिल जाता तब तक वो काम शुरू नहीं होने देंगे। रविंद्र सिंह भाटी ने भैया गांव में पिछले कई दिनों में ग्रामीणों द्वारा दिए जा रहे धरने पर पहुंचकर प्रशासन के अधिकारियों से बात की। इस दौरान तहसीलदार Fatehgarh, CO city police Roop Singh Inda व अन्य पुलिस अधिकारी धरना स्थल पर मौजूद रहे। फिलहाल बड़ी खबरों में इतना ही। ताजा खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए SBT News. धन्यवाद। नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News पर 16 नवंबर शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें।